जय माता दी फ्रेंड्स, मैं सुष्मिता और मेरे इस चैनल Kuch Khass में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, वादे के मुताबिक मैं ये वीडियो बना रही हूँ जिसमें आपको Pandanus और Spider plant दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है वो पता चल जाएगा, ताकि आप जब भी इसे नर्सरी से ख़रीदने आए तो आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो ये Pandanus है दोस्तों, और इसकी पत्तियों को आप थोड़ी गौर कीजिए, दोनों की पत्तियों को गौर कीजिए। इसकी पत्ती जो है थोड़ी मुलायम होती है, Pandanus की पत्तियाँ थोड़ी मुलायम होती है दोस्तों। और ये जो देख रहे हैं, ये जो Spider plant है ना, इसकी पत्तियाँ थोड़ी सी रुखड़ी होगी, हल्की सी, बहुत ज़्यादा अंतर नहीं रहता है। तुलना तुलना में ये थोड़ी ये चौड़ाई में भी देखिए कम होती है Pandanus, और Spider plant की पत्तियों की चौड़ाई थोड़ी चौड़ी ज़्यादा होती है। ये मेरे उंगली के उंगली से आप अनुमान लगा सकते हैं कि कितनी चौड़ी और चौड़ी है ये वाली, और Pandanus की थोड़ी पतली सी है। देखिए चौड़ाई में यह कम है। तो इसमें एक अंतर तो ये आ गया। और दूसरी बात है वेरीगेशन जो है दोनों की लगभग सेम ही वेरीगेशन मिलती है पत्तियों में। ऐसे बहुत ज़्यादा आप ख़ास अंतर आपको इसमें नहीं मिलेंगे। तो इसकी भी जो वेरीगेशन है लगभग इसकी पत्तियों में भी वेरीगेशन मिलती है। एक अंतर ये देखिए, ये इसमें ना रनर्स निकलते हैं Spider plant में, कितने सारे रनर्स हैं और इसमें छोटे-छोटे बेबी प्लांट भी लगे हुए हैं। मेरे इस पौधे में काफ़ी रनर्स निकले हैं दोस्तों, ये देखिए। और ये, ये रनर्स जो है ना, इस रनर्स से भी आप इसको प्रोपोगेट कर सकते हैं Spider plant को। और ये देखिए इसमें फूल भी आए हुए हैं, छोटे से वाइट कलर के फूल, और भी फूल थे झड़ गए हैं वो सब। तो ये देखिए इसमें फ्लावर भी आए हैं, किस तरह के फ्लावर भी होते हैं ये भी आप देख लीजिए। तो ये इसमें जो है ना, इसके रनर्स से आप इसे अलग-अलग बेबी प्लांट से आप इसे अलग कर सकते हैं। ये देखिए इसमें जड़ निकले हुए हैं और इन जड़ों के थ्रू से आप दूसरे पौधे इसके बना सकते हैं। इसे कुछ भी नहीं करना पड़ेगा दोस्तों। एक आप अगर पॉट लीजिए और गमले में इसको लगा दीजिए और सारी जो मिनरल्स पानी वगैरह वो इस स्टीम से लेगी। आप इसको पौधे से भी अलग करने की ज़रूरत नहीं है, बस इसे आप किसी मिट्टी में थोड़ी सी लगा दीजिए और ये यहाँ वहाँ से फिर ग्रो कर जाएगी। बहुत सारे प्लांट आप इसके बना सकते हैं Spider plant के। Pandanus में ऐसा कुछ नहीं है, इसमें कोई भी तरह का रनर्स नहीं निकलता है तो इसे आपको क्या करना पड़ेगा, जड़ों से ही निकालना पड़ेगा और इसे आपको लगाना पड़ेगा। जबकि Spider plant को आप रनर्स से भी, रनर्स में जो बेबी प्लांट लगे उससे भी आप इसे अलग कर सकते हैं और साथ ही साथ आप इसे नीचे से भी यानी जड़ों से भी अलग करके लगा सकते हैं। लेकिन Pandanus को आपको जड़ों से ही अलग करके वहाँ से आपको डिवाइड करके लगाना पड़ेगा। तो ये सब अंतर है दोस्तों। अच्छा, इसमें जैसे डार्क ग्रीन की, डार्क ग्रीन पत्तियाँ भी आती है Spider plant की, वो वेरीगेटेड नहीं होती है। और एक होती है बीच में भी वाइट और साइड से ग्रीन होती है Spider plant की। इसमें भी थोड़ी बहुत वेरीगेशन मिलती है। तो इसकी थोड़ी पत्तियाँ लाइट कलर की होती है Pandanus की। तो इस तरीके से बहुत तो ज़्यादा अंतर नहीं, लेकिन हाँ ये इसकी जो आप जब भी ख़रीदने जाए नर्सरी में तो आप एक चीज़ इसके पत्तियों की तरफ गौर कर लें। और दूसरी बात है, आप देखिए कि अगर आपको Spider plant ख़रीदना है तो उसमें से रनर्स निकले रहेंगे और जो जो कि Pandanus में नहीं निकले रहेंगे। ये सब आपको थोड़ा सा देख लेना है। और मान लीजिए रनर्स नहीं निकले हुए, बेबी प्लांट है, तो बेस्ट होगा दोस्तों उसे आप छोड़ दीजिए नर्सरी वालों पर कि वही उसे अलग करके आपको बता दें कौन सा Pandanus है और कौन सा Spider plant है, क्योंकि इसकी पहचान करनी थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है। अगर बड़े पौधे होते हैं तो आपको तो रनर्स दिख जाएंगे, बहुत कोई रनर्स को छोड़ देते हैं, बहुत अच्छा लगता है जब रनर्स जो है नीचे की तरह झुके हुए रहते हैं, वो भी देखने में बहुत अच्छे लगते हैं। तो मैं भी अपने इस गमले से बहुत सारा प्लांट बना चुकी हूँ रनर्स से, बेबी छोटे छोटे बेबी प्लांट से। अब मैं सोची हूँ कि इस रनर्स को मैं भी छोड़ दूँगी और नीचे की तरह जब लटकते हैं Spider plant के रनर्स तो बहुत अच्छे लगते हैं। और एक चीज़ है दोस्तों, आ, ये जो Pandanus है आप इसे घर के अंदर भी रख सकते हैं और Spider plant को भी रख सकते हैं। तो Spider plant को रखना ज़्यादा बेहतर रहता है घर के अंदर, क्योंकि इसमें क्या होती है आपको बहुत ऑक्सीजन मिलती है। मैंने Spider plant का एक घर में रखा हुआ है और Pandanus को अगर आप घर में रखेंगे, घर के अंदर रख सकते हैं, लेकिन इसकी पत्तियों की कलर जो है ना थोड़ी धीरे धीरे वो फीकी पड़ जाती है। लेकिन Spider plant में ऐसा कुछ नहीं है, ये आपको बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन भी देंगे और देखने में भी बहुत खूबसूरत होते हैं दोनों ही पौधे। लेकिन इसमें क्या है कि फ़ायदा आपको ऑक्सीजन भी मिलते रहेगा।
बहुत दोस्तों का कहना रहता है अक्सर कि हम लोग लाए तो हैं, लेकिन इसमें से कोई भी Spider plant सोच के ले आए हैं और उसमें से कोई रनर्स नहीं निकल रहे हैं। तो मैं उनके घर में गई और देखी तो अरे ये तो Pandanus है। तो ये इसकी मैंने बना दी दोस्तों। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। जय माता दी, फिर मिलेंगे अच्छी वीडियो।